दोस्तों दुनिया की तस्वीर बदलना और बदले हुए रूप को दुनिया के ही बीच में स्वीकार करवाना किसी महानेतमकारीय से भी बढ़ कर होता है। वो कर्म जिसे करने के लिए पीडियां गुजर जाती है, कितनी जिन्दगियां खाक हो जाती है, लेकिन वो कर्म सफलता की सीडियों को नई चड़ पाता है, जिससे कर्म की महत्ता लगबग समाप से हो जाती है. लेकिन एक समय, दिन, वह सालों गुजर जाने के बाद एक आहट से सुनाई देती है जिसे सुनकर एक सुकून सा लगता है उस आहट को सुनने के बाद आसपास के जिन्दगियां और उन्हें जीवन रूपी अगनी का प्रवा करने वाले भी फूलों की कलियों की तरह महगना सुरू कर देते हैं जीवन की मैत्ता के बलजन्म और मरत्यूत की सीमित नहीं होनी चाहिए उस दिव्य सक्ती ने तुमें जिसकर्टब का निर्वहन करने के लिए इस संसार रूपी रास्ते पर चलने के लिए अवसर प्रदान किया है जिससे व्यर्थ गमाना किसी जिन्दगी को गमाने के बराबर ही है दोस्तों आपको कर्म का फल बले ही वर्तमान या भविश में मिले ये कोई माइने नहीं रखता है लेकिन आपके द्वारा किया गया प्रते कर्तब का निर्वहन और उसका एक एक अंस सिर्फ आप और आपको ही मिलने वाला है इसलिए आपका कर्म, दया, भामना, मंजिल और दरपन आपका ही एक प्रतिबिम्भ है जो आपको ही हर दिन दिखाई देता है और एक सची तस्वीर आपके सामने उबर कर आती है